Hello and welcome to Learning Book. Learning Book पे आज से आप सभी के लिए डेली करंट अफेयर की एक नई श्रृंखला प्रारंभ हो रही है। इस श्रृंखला में प्रतिदिन देश विदेश में हो रहे महत्वपूर्ण घटनाक्रम पे प्रश्नों को कराया जाएगा। करंट अफेयर क्विज से आपको आपके आगामी प्रतियोगी परीक्षा में अच्छे अंक प्राप्त करने में मदद मिलेगी। यह श्रृंखला प्रतियोगी छात्रों के लिए तो बेहद ही महत्वपूर्ण है, साथ ही साथ यह श्रृंखला उन सभी व्यक्तियों के लिए महत्वपूर्ण है जो अपने आप को देश विदेश की महत्वपूर्ण जानकारियों से अपडेट रखना चाहते हों। तो आइए फिर शुरुआत करते हैं आज 21 अप्रैल के करंट अफेयर को। आज का पहला प्रश्न है, पीएम मोदी ने कोविड 19 उपचार के लिए आयुर्वेद और पारंपरिक दवाओं के वैज्ञानिक सत्यापन के लिए टास्क फोर्स तैयार किया है। वर्तमान आयुष मंत्री कौन है? दोस्तों, हमारे देश में पारंपरिक दवाओं के विकास के लिए आयुष मंत्रालय द्वारा कार्य किया जाता है। हमारे वर्तमान में आयुष मंत्री हैं श्रीपद एसो नाइक जी। इनका जो संसदीय क्षेत्र है वो नॉर्थ गोवा है। आयुष की spelling A Y U S H है, जिसमें ए से आयुर्वेदा होता है, वाई से योगा, यू से यूनानी, एच से सिद्धा और एच से होम्योपैथ होती है। मतलब कि हमारे देश में जो पारंपरिक दवाएं हैं उन्हें उन पांचों को इसमें ऐड किया गया है। सिद्धा और यूनानी भी आयुर्वेद और होम्योपैथ की तरह ही एक पद्धति है जिसके द्वारा रोगों का इलाज किया जाता है। दूसरा प्रश्न है आज का, National Institute of Rural Development and Panchayati Raj ने कोविड 19 से लड़ने के लिए ऑनलाइन के माध्यम से सामुदायिक नेताओं को प्रशिक्षित करने के लिए यूनिसेफ के साथ सहयोग किया है। तो N I R D P R कहाँ स्थित है? N I D P R स्थित है हैदराबाद में। N I D N I R D P R UNICEF के साथ एक कोलैबोरेशन किया है, जिसमें इनका लक्ष्य है 28 लाख से अधिक सामुदायिक नेताओं को प्रशिक्षित करना। इसके अंतर्गत तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, कर्नाटका के गांवों में कोविड 19 के खिलाफ सामाजिक व्यवहार को नियंत्रित करने के लिए इन्हें प्रशिक्षित किया जाएगा। और ये सामुदायिक नेता जो हैं ये अपने आसपास के लोगों को उसके बारे में जागरूक करने का काम दिया जाएगा। दोस्तों, यूनिसेफ का हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क में है। साउथ एशिया में जो यूनिसेफ का, हम दक्षिण एशिया, भारत अपना दक्षिण एशिया में ही आता है, तो साउथ एशिया में जो यूनिसेफ का रीजनल ऑफिस है वो काठमांडू नेपाल में है। आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, गृह मंत्रालय ने निजी व्यक्तियों को किस वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग एप्लीकेशन का उपयोग करने से बचने के लिए सलाह जारी की है? गृह मंत्रालय के अधीन काम करने वाले साइबर समन्वय केंद्र ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग ऐप जूम का उपयोग से बचने की सलाह आम व्यक्तियों को दी है। गृह मंत्रालय का ऐसा मानना है कि कोई भी व्यक्ति जूम ऐप में आसानी से आपके डेटा में सेंध लगा सकता है और गृह मंत्रालय ने सरकारी कामकाज के लिए इस ऐप को प्रतिबंधित कर दिया है और आम आदमियों के लिए यह सलाह दी है कि जूम ऐप के इस्तेमाल को ना करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपदा प्रबंधन अधिनियम 2005 के किस धारा के तहत सार्वजनिक स्थानों में थूकना अब अपराध है? तो आपदा प्रबंधन अधिनियम 2005 के धारा इक्यावन बी के तहत कोविड 19 से बचाव के मद्देनज़र सार्वजनिक स्थानों पर थूकना अपराध घोषित कर दिया गया है, जिसमें थूकने पर सजा और जुर्माना दोनों लगाया जा सकता है। तो इसका कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा? 51 बी, यानी कि बी वाला ऑप्शन, धारा इक्यावन बी के तहत जो है सार्वजनिक स्थानों पर थूकना अब अपराध घोषित कर दिया गया है हमारे गृह मंत्रालय द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस भारतीय शहर का नाम बताइए जिसमें सार्वजनिक स्थानों पर फेस मास्क की घोषणा की है। मतलब सबसे पहले सार्वजनिक स्थानों पर फेस मास्क लगाने की घोषणा मुंबई ने की है। कोविड नाइन्टीन हम सभी को पता है कि पूरे महाराष्ट्र में, हमारे इंडिया के महाराष्ट्र में सबसे ज़्यादा कोविड नाइन्टीन के केस हैं। तो वहाँ की जो शहर मुंबई है वहाँ पे सार्वजनिक स्थानों पे फेस मास्क को अनिवार्य कर दिया गया है और फेस मास्क को अनिवार्य करने वाला सबसे पहला भारतीय शहर मुंबई ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आसियान देशों के अलावा अन्य देशों के नाम बताइए जिन्होंने कोविड नाइन्टीन की प्रतिक्रिया में आसियान के साथ तीन शिखर सम्मेलन में भाग लिया। तो वो तीन देश पूछे जा रहे हैं कि इसमें कौन से तीन ऐसे देश हैं जिन्होंने शिखर सम्मेलन में भाग लिया है। तो सबसे पहले तो ये जान लेते हैं कि चीन, जापान और दक्षिण कोरिया, इन तीनों देशों ने इस शिखर सम्मेलन में आसियान देशों के अलावा भाग लिया है। आसियान देश दक्षिण पूर्व एशियाई देशों का संगठन है। आसियान में कुल दस सदस्य देश हैं। ये हैं, देख लेते हैं, Cambodia, Brunei, Laos, Myanmar, Malaysia, Philippines, Singapore, Thailand, Vietnam और इंडोनेशिया। ये सारे दस के दस देश आसियान के सदस्य हैं। आसियान शिखर सम्मेलन में चीन, जापान और दक्षिण कोरिया ने भी कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक वैश्विक महामारी से बचाव के उपयोगों पर चर्चा करने के लिए भाग लिया था। तो आसियान देश का जो शिखर सम्मेलन था उसमें इसके सदस्य ना होते हुए भी चीन, जापान और दक्षिण कोरिया ने भाग लिया था। मतलब कि उसमें उन्होंने उपायों पर चर्चा की कि कैसे इस पैंडेमिक महामारी से बचाव किया जा सकता है। तो ऑप्शन ए इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में पहली बीमा कंपनी का नाम बताइए जिसने अपने पॉलिसी धारकों और एजेंटों के लिए कोविड 19 महामारी के दौरान उन्हें समर्थन देने के लिए अतिरिक्त लाभों की घोषणा की है। टाटा आई ए आई ए जीवन बीमा कंपनी ने अपने खाता धारकों और एजेंटों को, जो पॉलिसी धारक जिन्होंने भी टाटा ए आई ए से पॉलिसी ली है और टाटा ए आई ए जीवन बीमा के जो एजेंट हैं, उन्हें टाटा ने अतिरिक्त लाभ देने की घोषणा की है। यदि इनमें से इनके पॉलिसी धारक या एजेंट में से कोई भी कोविड नाइन्टीन के इन्फेक्शन का शिकार होता है तो इन्हें कंपनी अतिरिक्त लाभ देगी। तो ये बहुत ही अच्छी पहल है टाटा ए आई ई जीवन बीमा की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एकोरप ने भविष्यवाणी की है कि वित्त वर्ष 21 के लिए भारत जीडीपी वृद्धि 1.1 परसेंट गिर सकती है। एकोरप किस भारतीय पीएसबी का शोध विंग है? देखिए एकोरप सबसे पहले तो ये जान लीजिए भारतीय स्टेट बैंक का शोध विंग है। इसने वित्त वर्ष 21, वित्त वर्ष 21 से क्या मतलब होता है? वित्त वर्ष 21 का मतलब होता है 1 अप्रैल 2020 से लेकर के 31 मार्च 2021 तक के लिए। 1 अप्रैल 2020 से 31 मार्च 2021 का जो समय होता है उसे वित्त वर्ष 21 कहेंगे। इसके लिए जो है एकोरैप जो भारतीय स्टेट बैंक का शोध विंग है उसने जो है एक अनुमान लगाया है, घोषणा की है कि इसमें एक दशमलव एक प्रतिशत तक भारत की जीडीपी गिर सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस व्यक्ति का नाम बताइए जिसे विश्व वन्य जीव कोष भारत के पर्यावरण शिक्षा कार्यक्रम का राजदूत नियुक्त किया गया है। विश्व वन्य कोष, विश्व वन्य जीव कोष ने भारत के पर्यावरण शिक्षा कार्यक्रम का राजदूत पाँच बार के विश्व शतरंज चैंपियन विश्वनाथन आनंद को नियुक्त किया है। विश्वनाथन आनंद जो है पाँच बार के विश्व चैंपियनशिप है, जीत चुके हैं शतरंज में। तो इसका कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा? सी वाला इसका ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष आईएमएफ की अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा और वित्तीय समिति की पूर्ण की पूर्ण बैठक में भाग लिया। आईएमएफ में कितने सदस्य मौजूद हैं? देखिए आईएमएफ में इस समय कुल 189 सदस्य हैं और आईएमएफ यानी कि अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का मुख्यालय वाशिंगटन डीसी में है और इसकी मैनेजरिंग डायरेक्टर क्रिस्टलिना जॉर्जीवा हैं। तो इसके दो फैक्ट और याद कर लेंगे। इसकी मैनेजरिंग डायरेक्टर क्रिस्टलिना जॉर्जीवा बहुत ही पूछी जाती हैं और इसका मुख्यालय वाशिंगटन डीसी में है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी के आकार के एक्सोप्लैनेट का नाम बताइए जो नासा के वैज्ञानिकों द्वारा पाया गया था। नासा के वैज्ञानिकों द्वारा जो एक्सोप्लैनेट पाया गया था उसका नाम केपलर 1649 सी था। तो लेकिन यहाँ पे ऑप्शन में केपलर 1649 सी नहीं है, तो इसका कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा? इसमें कोई सा भी ऑप्शन करेक्ट नहीं है, इसमें गलत प्रिंट हो गया है। 1649 सी के स्थान पर 1658 सी प्रिंट हो गया है, इसे करेक्ट कर लेंगे। इसका ऑप्शन ए करेक्ट होगा 1649 C. Option A 1649 C, Kepler 1649 C correct होगा। इसे ध्यान दे लेंगे कि नासा एक अमेरिका की स्पेस एजेंसी है, इसने एक्सोप्लैनेट ढूंढा था, खोजा था, जिसे सिक्सटी केपलर 1649 सी नाम दिया गया था। तो ऑप्शन ए इसका करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Shri Chitra Tirunal institute for medical sciences and technology ने चित्रा जीन लैंप एन परीक्षण किट विकसित किया है, जो दो घंटे में कोविड नाइन्टीन के परिणाम को देती है। तो ये जो है परीक्षण किट विकसित करने वाली जो Chitra institute for medical sciences and technology है, ये किस राज्य में स्थित है? देखिए, ये नाम से ही अगर आप चाहेंगे तो तिरुनल नाम केरल, तिरुवनंतपुरम केरल में ये स्थित है, तो इसका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। Shri Chitra Tirunal institute for medical sciences and technology Thiruvananthapuram Kerala में स्थित है। इसने जीन लैंप एन विकसित किया है जो कोविड नाइन्टीन टेस्ट के रिजल्ट को सिर्फ दो घंटे में दे देगा। तो इसका कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा? ए वाला इसका ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। उस कंपनी का नाम बताइए जिसने टॉक बैक नाम से वर्चुअल ब्रेल कीबोर्ड लॉन्च किया है। गूगल ने टॉक बैक नाम से नया वर्चुअल ब्रेल कीबोर्ड लॉन्च किया है। तो टॉक बैक कौन वर्चुअल कीबोर्ड है, इसे किसने लॉन्च किया? इसे गूगल ने लॉन्च किया है। अब देखिए, ब्रेल कीबोर्ड अगर आ रहा है तो इसको हम समझ सकते हैं कि ये दृष्टिहीन व्यक्तियों के लिए सहायक सिद्ध होगा। इसमें टॉक बैक है कि आपको जो टाइप करना है, यानी कि दृष्टिहीन व्यक्तियों को जो टाइप करना है वो कीबोर्ड से बात करके भी टाइप कर सकते हैं। तो ये दृष्टिहीन व्यक्तियों के लिए बहुत ही मददगार सिद्ध होगा। तो इसका कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा? बी। गूगल ने टॉक बैक नाम से जो है वर्चुअल कीबोर्ड को लॉन्च किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, I T T F यानी कि इंटरनेशनल टेबल टेनिस फेडरेशन, अंतर्राष्ट्रीय टेबल टेनिस महासंघ में भरत कमल की रैंक क्या है जो पुरुष खिलाड़ियों की विश्व रैंकिंग 2020 भारत में नंबर वन है। देखिए, भरत कमल जो हैं इनकी विश्व में रैंकिंग थर्टी फ़र्स्ट है, मतलब इकतीसवीं रैंक है इनकी पूरे वर्ल्ड में, लेकिन ये भारत में पहले नंबर के खिलाड़ी हैं। और आईटीटीएफ की सूची में चीन के फैन हेंग डोंग नंबर वन पे हैं। तो आई आई I T T F यानी कि अंतर्राष्ट्रीय टेबल टेनिस महासंघ की सूची में पहले नंबर पे चीन के फैन हेंग डोंग हैं और भारत के जो भरत कमल हैं, इनकी रैंक अंतर्राष्ट्रीय टेबल टेनिस महासंघ की सूची में इकतीसवीं है, लेकिन ये भारत में पहले नंबर के खिलाड़ी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस व्यक्ति का नाम बताइए जिसने शटलिंग है, यहाँ पे शटिंग प्रिंट है, तो shuttling to the top the story of PB PV Sindhu नामक पुस्तक लिखी थी। तो ये कृष्णा स्वामी वी हैं। पीवी सिंधु जो हैं ये भारत की बैडमिंटन खिलाड़ी हैं, इनका संबंध हैदराबाद से है। ये पद्मश्री, पद्म विभूषण और राजीव गांधी खेल रत्न जीत चुकी हैं। तो भारत की एक महत्वपूर्ण खिलाड़ी हैं जो बैडमिंटन खेलती हैं। इनकी पुस्तक shuttling to the top the story of PV Sindhu, इस पुस्तक के लेखक हैं कृष्ण स्वामी वी, यानी कि फोर्थ ऑप्शन इसका डी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आज का आखिरी प्रश्न है, केंद्रीय मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर द्वारा किसानों के लिए लॉन्च किए गए ट्रांसपोर्ट एग्रीगेटर ऐप, जिसे किसने लॉन्च किया है? राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र द्वारा लॉन्च विकसित किया गया है, का नाम बताइए। तो इसका नाम क्या है? इसका नाम है किसान रथ। हमारे केंद्रीय मंत्री कौन है? नरेंद्र सिंह तोमर हैं। इन्होंने कृषि उत्पादन के परिवहन को सुविधाजनक बनाने के लिए, यानी कि जो कृषि का उत्पादन खेतों में हुआ उसे खेतों से बाजार में कैसे ले जाएं और कैसे जल्द से जल्द ये बाजार से पूरे और मार्केट में फैले, उसके लिए उसको सुविधाजनक बनाने के लिए एक मोबाइल ऐप किसान रथ की शुरुआत की कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर जी ने। इस ऐप की टैगलाइन को भी याद रखेंगे, किसान का अपना वाहन। किसान रथ की जो टैगलाइन है वो किसान का अपना वाहन है। इस ऐप में क्या करें, क्या लक्ष्य है इस ऐप का कि इस ऐप से पाँच लाख ट्रकों को और बीस हज़ार ट्रैक्टरों को जोड़ने का लक्ष्य है, जो कि कृषि उत्पाद को क्या करेंगे, उनको उनके परिवहन को सुविधाजनक बनाएंगे। अगर पाँच लाख ट्रक और बीस हज़ार ट्रैक्टर इस ऐप से जुड़ जाते हैं तो कृषि उत्पाद अपने आप सुविधाजनक तरीके से देश के विभिन्न हिस्सों में पहुंच जाएगा। इसीलिए इसका लक्ष्य भी है कि पाँच लाख ट्रक, मिनिमम पाँच लाख ट्रक और बीस हज़ार ट्रैक्टरों को जोड़ने का लक्ष्य इस किसान रथ ऐप से रखा गया है। किसान रथ ऐप पर 20 लाख, 5 लाख ट्रक और बीस हज़ार ट्रैक्टरों को जोड़ने का लक्ष्य है। तो दोस्तों ये था 21 अप्रैल का करंट अफेयर। आशा करते हैं कि आपको करंट अफेयर की ये सीरीज आज का प्रश्न उत्तर अच्छा लगा होगा। हम इसी तरीके से डेली का डेली आपके लिए करंट अफेयर लेके आएंगे। आपसे ये अनुरोध है कि आप वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें, क्योंकि आप वीडियो जितना ज़्यादा शेयर करेंगे हमारा उतना ही अधिक मनोबल ऊंचा होगा और हम आपके लिए और भी अच्छे अच्छे वीडियोज़ लेके आएंगे। तब तक के लिए thank you for watching this. Keep study on Learning Book.